एस्टिमेट लगा रहे हैं कि हजार करोड़ से 1500 करोड़ रुपए कम से कम प्रधानमंत्री के नए निवास स्थान को बनाने में लगेंगे। अगर प्रधानमंत्री के निवास स्थान के लिए 1500 करोड़ रुपए खर्च हो सकते हैं तो एक किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री के लिए कम से कम उसकी
पर एक ऐसा राज्य जो पूर्ण राज्य भी नहीं है, उसके मुख्यमंत्री आवास की आप तुलना प्रधानमंत्री आवास से कर रहे हैं। प्रधानमंत्री आवास में एक बहुत बड़ा फैक्टर सिक्योरिटी होता है। प्रधानमंत्री को एसपीजी कवर होता है। मान्यवर, प्रधानमंत्री आवास में यह भी व्यवस्था की जाती है कि कोई एयर से भी अटैक नहीं हो सके, इसलिए अगर मिसाइल से भी अटैक होता है, इवन न्यूक्लियर अटैक भी होता, उसकी क्या आप तुलना कर रहे हैं भाई? मतलब एक ऐसा राज्य जो पूर्ण राज्य नहीं है, उसके मुख्यमंत्री आवास की तुलना आप दुनिया।
तो आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, आप आगे पूरा video देखेंगे। इस video में बात हो रही है, आप समझ जाएं कि अरविंद Kejriwal जी भारत के एक ऐसे चीफ मिनिस्टर जो कि नारा लेकर आए थे, हम पूरा वीआईपी कल्चर हटा देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, फलाना ठिकाना सब कुछ लेकर आए ये। और अब इनके घर, मतलब इनके घर में renovation के लिए 45 करोड़ लगते हैं, 3 करोड़ की टाइल्स लगती हैं। इस तरीके की न्यूज़ आती हैं तो जिन लोगों ने इनको आम आदमी समझकर वोट दिया, वो आम आदमी भी सोचते होंगे 3 करोड़ के टाइल्स लगते हैं, 3 करोड़ की तो आम आदमी की पूरी प्रॉपर्टी नहीं होगी जितनी पूरा उसका घर बार किडनी विडनी सब बेच दो तो 3 करोड़ नहीं बनते। पहले पूरा video देखते हैं, प्लीज़ channel को सब्सक्राइब करिएगा। रिएक्शन दे रहा हूँ मैं video में, video के लास्ट में मिलता हूँ। जय हिंद।
मेरा सवाल ये नहीं है कि क्या मुख्यमंत्री का आवास कोई झोपड़ी जैसा होना चाहिए या उसकी छत टपकनी चाहिए, ये कतई हमारा इरादा नहीं है। बिल्कुल अच्छा होना चाहिए, लेकिन renovation पर 45 करोड़, और वो भी आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री के लिए, थोड़ा ज्यादा नहीं हो गया?
सभी एस्टिमेट लगा रहे हैं कि हजार करोड़ से 1500 करोड़ रुपए कम से कम प्रधानमंत्री के नए निवास स्थान को बनाने में लगेंगे। अगर प्रधानमंत्री के निवास स्थान के लिए 1500 करोड़ रुपए खर्च हो सकते हैं तो एक किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री के लिए कम से कम उसकी पंद्रहवां हिस्सा, बीसवां हिस्सा, पच्चीसवां हिस्सा तो खर्च हो सकता है।
अच्छा।
बोलने दे, बोलने दे।
और अगर खर्चे की बात करनी है तो माननीय प्रधानमंत्री जी के एक आईआईटी के इवेंट पे कर्नाटका में इसी महीने 10 करोड़ रुपए खर्चे करेगा एक घंटे के इवेंट के लिए। इसके बारे में भी Sudhanshu जी जवाब दें। प्रधानमंत्री जी के लिए नया जहाज 8,400 करोड़ रुपए का खर्च करके खरीदा गया, इस पर भी Sudhanshu जी जवाब दें। सजाने के काम पे 15 करोड़ रुपए इन नए वाले उपराज्यपाल ने खर्च कर दिए, इस पर भी Sudhanshu जी जवाब दें।
चुप रे, देता हूँ या तू तैयार है रे? अभी चप्पल उतार के तेरे को बीस लात देता हूँ।
बा, बा, बाबू भैया।
ये वो पार्टी है जिसने अपनी स्थापना के चंद हफ्तों के अंदर राज करने का मौका पाया था कांग्रेस के सपोर्ट से। इतनी जल्दी गवर्नमेंट में आने का मौका किसी को नहीं मिला।
और नाविका जी, ये कहावत होती है कि जिसको जब राज मिलता है, राज योग आता है, तो अक्सर राज रोग भी आ जाता है। परंतु यह राज रोग इतना संक्रामक हो जाएगा इतनी जल्दी इस पार्टी के लिए, यह अपने आप में आश्चर्यजनक है। अब ये उस श्रेणी में आ गए जैसे मायावती जी का मकान की चर्चाएँ होती थी, दक्षिण भारत के नेताओं के मकान की चर्चाएँ होती थी। याद करिए, बिहार में एक आलीशान बंगला था जिसके ऊपर जब छापा पड़ा तो कोई क्लेमेंट ही नहीं निकला उसका, जिसके बारे में ऐसी अवधारणा थी कि वो लालू प्रसाद यादव जी के परिवार का रहा होगा क्योंकि उसका कोई ओनर निकला ही नहीं। उस लीग में आकर अब आम आदमी पार्टी वाले लोग खड़े हो गए हैं। तो इसे मैं पहले एक पंक्ति में कहूँगा, जो आपने इनसे कहा इसमें कुछ गलत बात नहीं है। एक मतलब एक बड़ा मजेदार शेर है कि खुदा जब हुस्न देता है नजाकत आ ही जाती है, कदम गिन गिन के रखो पर कमर बलखा ही जाती है। वो इनके साथ हो रहा है। और मजे की बात आप देखिए, यह क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि साहब हम ये वो पार्टी है जिसने कहा था दो कमरों वाले फ्लैट से काम चलाएँगे, और अब कह रहे हैं अस्सी साल पुराना था। इसका अर्थ यह हुआ कि जब शीला दीक्षित जी इस घर से काम चला रही थी तो या तो ये बचकानी बात कर रहे थे चूँकि इनको एहसास नहीं था कि मुख्यमंत्री आवास की उपयोगिता क्या है, या ये बहुत सयानी बात कर रहे थे जनता को भरमाने के लिए।
Nine thirty.
अब प्रदेश की जनता को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया और हकीकत ये होती है कि ये तो बहुत ही मजेदार, इन्होंने तो अपने गुरु अन्ना जी को समझा दिया था। या तो याद करिए वो वैगन आर गायब हो गई, याद करिए वो टोपी गायब हो गई, मुझे चाहिए जन लोकपाल, याद करिए मफलर भी गायब हो गया, और याद करिए जो कहते थे कि हम सरकारी गाड़ी नहीं लेंगे, राघव जी से पूछिए, इनके मुख्यमंत्री तीन दर्जन गाड़ियों के लश्कर जर्रार में चलते हैं, तीन दर्जन गाड़ियों के, जो बादल साहब और कैप्टन साहब दोनों से ज्यादा है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ सुरक्षा की जरूरत होती है, बिल्कुल होना चाहिए। Kejriwal जी को भी सुरक्षा मिली क्योंकि उनके ऊपर फिजिकल अटैक हुए, इसलिए दो में से एक बात राघव जी को माननी पड़ेगी, या तो उन्हें कहना चाहिए कि वो राजनीति में बचकाने थे, उन्हें एहसास नहीं था, अब क्रमशः एहसास होता जा रहा है, या फिर उन्हें कहना चाहिए वो इतने सयाने थे कि जनता की आँखों में धूल झोंका, जनता की आँखों में ईमानदारी का एक छलावा दिखाया और उसके बाद अपना असली रूप दिखाया। और एक बिंदु पे और उत्तर दे दूँ जो जरूर उन्होंने कहा, सुनिए मान्यवर, एक ऐसा राज्य जो पूर्ण राज्य भी नहीं है, उसके मुख्यमंत्री आवास की आप तुलना प्रधानमंत्री आवास से कर रहे हैं। प्रधानमंत्री आवास में एक बहुत बड़ा फैक्टर सिक्योरिटी होता है, प्रधानमंत्री को एसपीजी कवर होता है। मान्यवर, प्रधानमंत्री आवास में यह भी व्यवस्था की जाती है कि कोई एयर से भी अटैक नहीं हो सके।
इसलिए अगर मिसाइल से भी अटैक होता है, इवन न्यूक्लियर अटैक भी होता, उसकी क्या आप तुलना कर रहे हैं भाई? मतलब एक ऐसा राज्य जो पूर्ण राज्य नहीं है, उसके मुख्यमंत्री आवास की तुलना आप दुनिया के सबसे संवेदनशील राष्ट्राध्यक्षों में से एक के आवास के साथ तुलना करना, फिर मैं कहूंगा या तो शातिराना है या बचकाना है। अब यह मैं देश की जनता के विवेक पे छोड़ता हूं कि जो हरकतें आम आदमी पार्टी।
तो दोस्तों ये video यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से इस video में बात हो रही थी अरविंद Kejriwal जी के आवास में जो renovation में 45 करोड़ खर्च हुए हैं उसके बारे में। Raghav Chadha जी को आपने सुना। Raghav Chadha जी क्या तर्क दे रहे हैं? Raghav Chadha जी बोल रहे हैं कि प्रधानमंत्री के आवास में इतना पैसा लगता है तो उसके मुकाबले में सीएम के आवास में इतना पैसा क्यों नहीं लग सकता? एक तो इनके तर्क भी इतने कुतर्क हैं कि आप समझे ना समझे, मतलब ये बिल्कुल बच्चों वाली लॉजिकली कोई बात ही नहीं करते। उसका जवाब तो Sudhanshu Trivedi ने ऑब्वियसली दे दिया है, बहुत अच्छे से दिया है, बहुत ही अच्छे से दिया है। ठीक है, आप आम आदमी पार्टी एक नारा लेकर आई थी। नारा क्या था कि हम वीआईपी कल्चर, हम ये नहीं, हम वो नहीं, हम जाएंगे वीआईपी गाड़ी यूज़ नहीं करेंगे, हम अपनी गाड़ी लाएंगे। आपको सब याद होगा, सब कुछ याद होगा, हम बिल्कुल ऐसा वैसा सब ये भूल भाल गए हैं। अब इनसे पूछो तो क्या कहता रहे, तो भाई मिल रही है तो कर रहे हैं, ऐसा बोल देंगे। अरविंद Kejriwal स्टार्टिंग में एक महीने अच्छे न्यूज़ में बने थे, वैगन are से जा रहे हैं, इनके मंत्री जा रहे हैं, कार शेयर करके टैक्सी से जा रहे हैं, कहाँ पे सीएम ऑफिस। इस तरीके की इनकी एक्टिंग और इस तरीके के लोग मुझे लगता है कुछ ओवर एक्सपोज्ड होते हैं, ओवर एक्सपोज्ड होते हैं। अब मोदी जी तो ऐसा मुझे नहीं लगता करते, मोदी जी तो अच्छे जम के बेहतरीन, उनका एक आपने देखा होगा ड्रेसिंग सेंस पहनते हैं। भाई India के प्रधानमंत्री ज़रूरी भी है, अगर वो जंगल सफारी में जा रहे हैं, टाइगर रिजर्व किसी भी मतलब टाइगर सफारी में जा रहे हैं, तो वो वहीं के लुक के हिसाब से कपड़े पहनते हैं, ज़रूरी भी है। ये क्या होता है, ये चीज़ India को ग्लोबली बताती है कि यहाँ के, यहाँ पे ये ये चीज़ है। आप ड्रामा करके आए हो कि हम वीआईपी कल्चर हटाएंगे और फिर एकदम से वीआईपी कल्चर में घुस जाओ, तो इसे बोलते हैं थूक कर चाटना। अरविंद Kejriwal और उनकी पार्टी यही कर रही है। अब इनके जो आपको पता है मनीष सिसोदिया शिक्षा मंत्री, क्या सब ग्लोबली आपको पता है कि सब कुछ सेट हो जाता है किस तरीके से, आपको पता पीआर और ये सब खरीद खरीद वरीद के बेहतरीन आप अपने जो क्या कहते हैं मोहल्ला क्लिनिक और इनका सबका आपने करा लिया प्रमोशन, उसके बाद में सच्चाई पता है सबको क्या निकली। और अरविंद Kejriwal जी के ये मंत्री जी जेल में भी हैं, रीज़न आपको पता है क्या है? रीज़न है ये दारू के ठेके वेके में इनने पैसे बना लिए थे तो उसमें फंस गए। इनके एक सत्येंद्र जैन है जो जेल में ही है और उनकी जेल में अभी मालिश करवाते हुए video आ गई, तो आप समझ सकते हो यार तिहाड़ जेल तक में सब सेटिंग हो जाती है और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो अब अरविंद Kejriwal जी अगर ऐसा करते हैं तो उन पर उंगली दूसरी पार्टी की तुलना में ज़्यादा उठेगी और उठना भी चाहिए, क्योंकि ये यही चीज़ बोलकर आए थे और ये अभी की यूथ के अंदर दिमाग में होगा, क्योंकि ये बिल्कुल अभी अभी 10 साल पुरानी पार्टी है, 10-12 साल, और बिल्कुल सबको वो शब्द याद है इन्होंने क्या क्या बोला था। और इस तरीके की अगर ये चीज़ें करेंगे तो डेफिनेटली फिर तो धोखा ही होगा। आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में, कमेंट में अपनी राय दें। Raghav Chadda जी वैसे भी अभी आपको पता है राजनीति से ज़्यादा परिणीति में बिजी हैं, हालांकि वो उनकी पर्सनल लाइफ है, पर्सनल लाइफ में वो परिणीति चोपड़ा से शादी करें, उनको डेट कर रहे हैं, कोई किसी को कहने का हक नहीं है। बट एक जोक चल रहा था सोशल मीडिया में कि परिणीति से ज़्यादा इन, इन्होंने ही बोला था कि आप मुझसे राजनीति के सवाल पूछें, परिणीति के नहीं। इन्होंने कुछ किसी रिपोर्टर को जवाब देते हुए बोला था, तो वो मुझे याद आ गया। आपको।